Colby Covington versus Jorge Masvidal, पुराने रूममेट, पुराने दोस्त और पुराने टीममेट। इस फाइट को बुक करने की कोशिश काफ़ी टाइम से की जा रही है, लेकिन अभी भी इसके बारे में कोई भी न्यूज़ नहीं है। लास्ट टाइम Colby Covington लड़े थे फॉर्मर welterweight चैंप टेरन वुडली से। टेरन वुडली को उन्होंने रोक दिया था बिकॉज ऑफ रिब इंजरी। बहुत कम लोग रोक पाए हैं टेरन वुडली को। ये मेरे हिसाब से उनका अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस था Colby Covington का। लास्ट टाइम लड़े थे Masvidal UFC 251 में अगेंस्ट kamaru usman। ये फाइट उन्होंने बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे एक्सेप्ट की थी। फाइट होने वाली थी usman versus Gilbert Burns. Burns को कोरोना हो गया था और सात दिन पहले वो फाइट से बाहर हो गए। Masvidal ने सात दिन के शॉर्ट नोटिस पे अमेरिका से वो अबू धाबी पहुंचते हैं, वेट कट करते हैं और लड़ते हैं उस्मान से। वो फाइट वो हार जाते हैं, लेकिन पांच राउंड के बाद बेस्ड ऑन डिसीजन। अब उसके बाद यहाँ पे कहानी ये है कि अब दोनों ही फाइटर खाली हैं, उस्मान और Masvidal और Covington। को भी कह रहे हैं कि जो डीले है ये उनकी तरफ से नहीं है, वो रेडी हैं इस फाइट के लिए, वो तैयार हैं। जो डीले हो रहा है वो हो रहा है कि Masvidal रेडी नहीं है, वो आनाकानी कर रहे हैं, शायद ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं या कुछ अलग डेट मांग रहे हैं। अब यहाँ पे इशू ये है कि Masvidal चाहते क्या हैं। Jorge Masvidal फेमस हुए थे because of his Ben Askren knockout, जो कि अब तक का UFC का फास्टेस्ट नॉकआउट था, पाँच सेकेंड का। इसके बाद वो लड़ते हैं Nate Diaz से, एक फन फाइट थी, एक सुपर फाइट थी, उनमें वो हराते हैं Nate Diaz को। वो फाइट ऐसी होती है कि Nate Diaz के जो आँख के ऊपर कट आ जाता है और डॉक्टर उस फाइट को रोक देते हैं। Nate Diaz कह रहे थे अगर वो फाइट नहीं रोक रोकते डॉक्टर तो राउंड फोर राउंड फाइव में वो अच्छा परफॉर्म करते। नॉर्मली Nate Diaz का जो पूरी जो करियर है वो बेस्ड है उनके स्ट्रॉन्ग कार्डियो पे और चिन पे। अगर वो चाहते हैं फिर से एक बार फाइट हो Nate Diaz के अगेंस्ट, तो उसका कुछ मतलब नहीं बनता मेरे अकॉर्डिंग। Nate Diaz का कोई खास रैंक भी नहीं है, उनसे वो जीतते हैं तो भी वापस Masvidal के पास मौका नहीं मिलेगा फिर से लड़ने का टाइटल के लिए। अगर वो उनसे हार जाते हैं बाय चांस तो फिर भूल ही जाइए। अगर वो जीतते हैं Covington से तो फिर से उन्हें मौका मिलेगा लड़ने का Usman से। Colby Covington का भी यही सीन है, अगर वो हराते हैं हैं Masvidal को तो फिर से एक बार वो आ जाएंगे अपने नंबर वन रैंक के पास या नंबर वन टाइटल के, के पास। अगर वो बाई चांस ये मैच नहीं हो पाता और वो किसी किसी और से लड़ते हैं तब भी उनकी रैंकिंग बहुत अच्छी है। अब तक जो चल रहा है welterweight डिवीजन में, जो टॉप फाइव जो रैंक हैं, चाहे आपका वो Usman हो, सॉरी चाहे आपका वो Burns हो, Covington हो, आपका लियोन एडवर्ड्स हो, Masvidal हो, कुछ खास वहाँ पे हो नहीं रहा है, कोई मैच वहाँ पे है नहीं।
नॉर्मली होता क्या है कि अगर आपका चैंपियन इंजर्ड है तो बाकी फाइटर्स एक्टिव रहते हैं और वहाँ से नंबर वन कंटेंडर फाइटर निकलते रहते हैं। बट इस टाइम पे welterweight डिवीजन ufc में एक जाम चल रहा है। एक फाइट जिसके बारे में न्यूज़ आ रही है वो है लियोन एडवर्ड्स वर्सेस हमजा चिमाएव। इस फाइट को करने की कोशिश की जा रही है इस साल के एंड तक, दिसंबर में। ये फाइट अगर होती है तो उसमें भी अगर ये फाइट जीतते हैं एडवर्ड्स तो डेफिनेटली वो अभी अपने रैंक थ्री पे हैं, वहीं पे कायम रहेंगे। अगर वो हार जाते हैं तो उनके पास भी ये मौका नहीं रहेगा फिर से लड़ने का। एडवर्ड्स काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं एक फाइट का, और वो उनका लक इतना ख़राब है कि because of Covid, because of corona, because of fighter issue, other issues, वो एक साल से कोई फाइट लड़ नहीं पा रहे हैं। अगर हमजा जीत जाते हैं ये फाइट तो obviously he will enter top ten, और हो सकता है कि बजाय नेक्स्ट ईयर के एंड तक वो अगले साल के पहले हाफ तक ही, जून जुलाई तक भी वो फिर से एक बार उन्हें मौका मिलेगा लड़ने का टाइटल के लिए। welterweight डिवीजन मेरे हिसाब से सबसे अच्छी डिवीजन है, welterweight डिवीजन और लाइटवेट डिवीजन, काफ़ी इसमें अच्छे फाइटर्स हैं, लेकिन इस तरीके से एक वेट डिवीजन को रोकना सही नहीं है। दोस्तों, क्या लगता है आपको, क्या होनी चाहिए फाइट अभी? उस्मान, उस्मान वर्सेस बर्न्स तो हो ही हो, होने वाली थी अभी आने वाले दिसंबर में, लेकिन बिकॉज ऑफ इंजरीज उससे बाहर हो गए उस्मान। उस्मान एक चैंपियन है तो उनको ज़्यादा ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन जो बाकी फाइट्स हैं उन्हें आगे हम बढ़ा सकते हैं। क्या लगता है आपको कि क्या लड़ना चाहिए Nate Diaz को मास्विडाल से या covington को मास्विडाल से? बताइए कमेंट्स के अंदर मुझे।